एक्सेसे 6.4 है चाप्टर 6 है पर्मुटेशन्स एंड कॉंबिनेशन्स एलेवन्त मैक्स NCRT तो क्वेशन नमबर वन है इफ एनसी एट इक्वल है एनसी टू फैंड एनसी टू ठीक है ठीक है आपने को एक बात मालूम मैं लिखतू मैं यहां पे वी नौ देट ठीक है इफ इ B के एक्वल होता है या कभी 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 और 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 A प्लस B N के एक्वल होता है NCA एक्वल NCB रहा तो A B के एक्वल होना A B के एक्वल होना या A प्लस B N के बराबर आता है A प्लस B N के बराबर आता है तो यहां पे क्वेशन्स क्या है मालूम है NC8 एक्वल NC2 अब 82 के बराबर नहीं है तो यह यहां पर तो यह यूज नहीं हो रहा है अब a plus b n होता है तो यानि यह बोल सकतों है 8 plus 2 n होता है तो finally n किता आया 10 आया n किता आया 10 ठीट है find क्या बोला है find n c2 n पर किता आना 10 10 c2 formula मालूम है यस n c r formula क्या है n factorial divided by r factorial into n minus r factorial ठीच है तो फार्मूले में रख रहा हुँ यह 10 factorial होता है divided by r बोले तो 2 factorial इसके बाद 10 minus 2 factorial ठीच है इसको 10 को भी रख करेंगे 10 into 9 into 8 factorial divided by 2 factorial 2 into 1 into 10 minus to 8 8 factorial 8 factorial इन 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 गेट कैंसल इन यहां से रहे तो फाइव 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 आंसर किता आया 45 तो exercise 6.4 का question number जो है two solve करते है question already मैं यहां पर लिखा हुआ हुआ हो मैं question है determine n n को find करना है if 2 n c 3 ratio n c 3 equal 12 ratio 1 इसका roman 1 है इसका roman 2 में यहां भी लिखा हुआ हुआ roman 2 देखो इसका है 2 n c 3 ratio n c 3 equal 11 ratio 1 roman 1 and roman 2 का lhs ना lhs ना सेम है देखो आप देखो आप 2 n c 3 ratio n c 3 rhs यह 12 ratio 1 है तो यहां पर 11 ratio 1 है right ना तो lhs इसका करेंगे हम rhs में 12 ratio 1 को बाद में क्या करेंगे 11 ratio 1 करेंगे ठीक है अच्छा दोशन है इसको करेंगे इसको ठीक है हम यह पहले इसको एक बार साही लिखतों में क्या मैं इसको रेश्य वाइसा लिख सकतों में 2 n c 3 upon में n c 3 equal equal 12 divided by 1 ठीक है ना 2 n c 3 divided by n c 3 equal 12 ratio 1 यहां पर फार्मुला कोंसा यूज होता बूला यह यूज होता n c r वाला क्या है फार्मुला n factorial divided by r factorial into n minus r factorial यह फार्मुले का यूज करूंगा मैं यहां पर numerator में n पर 2 n r पर 3 numerator में इस बार फार्मुला लगा रों मैं तो क्या होता यह 2 n factorial divided by r पर क्या रखना है 3 3 factorial into 2 n minus r बोले तो 3 है factorial कुछ ने करा मैं numerator में फार्मुला लगा यहां थीक है अब denominator में फार्मुला n पर n है r पर 3 है क्या होता देखो फही क्या होता देखो n factorial थीक है upon me upon me or right five factorial into n minus r यानि तिरी factorial equal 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 2L ratio 1 ठीक है ठीक है जो cancel होता है वो cancel करो देखो तिरी factorial तिरी factorial yet cancel होता ठीक है आपने को एक बात मालूम N factorial को अगर N को factorial की बाहर लिये तो अंदर एक कम बच्छता N minus 1 factorial बच्छता ठीक है na ठीक है तो यहाँ पर देखो मैं कि अगर तो 2N को फैक्टोरियल के बाहर ले तुम्हें तो अंदर एक क्रम बच्टा 2N-1 इसके बात फैक्टोरियल बच्ता इसको भी में बाहर लिया तो फिर 2N-2 फैक्टोरियल बच्ता इसको भी बाहर लिया में 2N-2 फैक्टोरियल बच्ता और यह बलीत है तो उसी हिसाब से हम 2N को बाहर लिए 2N-1 फिर 2N-2 2N- यहां पर 3 आना तिरी आना divided by divided by divided by यह एज़िस रखेंगे 2N-3 factorial as यह बाहर लिया तो एक कम बचेता एन सब्सक्राइब पταएं मैंद 40 quelque आद एस यहां पर 12 कौल ये सब्सक्राइब नाच आप जो बचार उसके इन पर लिखी गाःएं आप क्याम पाह जो क्या सबस्क्राइब लो टूर्फ है क्या बचार वह यहां से क्या बचक्या क्या बचारएं नो 1 ठीथ है यहां से 2 common आता यास 2 common आया तो remaining n-1 बचता राइट ना यहां से 2 common लिया ठीथ है इन्हें तो पूरा गया यहां जाने के बाद यह नीचे यह बच्छा क्या बच्छा n into n-1 फिर यहां पर क्या बच्छा n-2 बच्छा अरे बरोबर इक्वल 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 2 will divide 1 ऐक्वल 2 will divide 1 जो cancel हो तो cancel करो n-1 n-1 get cancel n-n get cancel अब फैनली जो बच्छा इस बाद तुम्हें यहां पर लिखूना जो बच्छा फैनली यहां पर 2 है यहां पर 2 है और यहां पर क्या है 2N-1 ठीट है ठीट है फिर यहाँ पर 2 है यहाँ पर 2 है यह 2 और यह 2 मिलके 4 बनते हैं तो मैं आप 4 लिखते हैं यह 2 यह 2 इन 2 में है फिर remaining क्या बचा 2N-1 अप उन में क्या बचा N-2 बचा देखो N-2 बचा equal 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 2L divided by 1 ठीट है अब क्या करेंगे cross multiplication करेंगे इसकी multiply इसके साथ होती तो क्या होता है 4 into 2N-1 ठीट है ठीट है 12 की multiply इसके साथ होती याने N-2 होता है ठीट है 4 into 2N 8N minus 4 into 1 4 equal equal 12N-24 ठीट है minus 4 as it is ठीट है यह minus में है LHS में लाए तो प्लस होता प्लस 24 equal equal यहाँ पे 12N इस बात को RHS भीज़ा तो minus 8N होता minus 8N होता ठीट है 24 में 4 गया तो यह 20 बच्चा equal equal 12N में minus 8N गया तो यह 4N बच्चा इससे इसको cancel करो N किता है बोलो 5 N किता है 5 इसका रोमन 2 जो है यहाँ पे लिखाता हमें मैं रोमन 2 यह वक्त बताया था हमें रोमन 1 का LHS और 2 का सेम है 2N C 3 ratio N C 3 equal 11 ratio 1 यहाँ पे 12 ratio 1 था तो फाइनली ना हमें ना हमें यहाँ तक तो सेम मिलेगा concept यहाँ तक तो सेम मिलेगा 4 इन्टू 2N माइनस 1 अपाउन में N माइनस 2 equal 12 ratio 1 था तो मैं यहाँ पे 11 ratio 1 करूंगा राइट ना ठीक है अब 11 ratio 1 करूंगा इसकी मल्टिप्लेस के साथ तो क्या होता है दोखो 4 इन्टू 2N माइनस 1 ठीक है 11 की मल्टिप्लेस के साथ 11 इन्टू N माइनस 2 राइट ना 4 इन्टू 2 8N माइनस 4 equal 11 N माइनस 22 ठीक है ना ठीक है यह माइनस 4 इसको अगर LHS लेया तो प्लस होता प्लस 22 equal 11 N इसको अगर RHS भीज़े तो माइनस होता माइनस 18 ठीक है यह किता होता 18 होता और यह किता होता 11 में यह गया 11 N में माइनस 8 N गया तो किता 3 N बचता इससे इसको cancel करो कि N की value किते आ रहे 6 बहुत simple वे से मैं discuss किया वीडियो को pause करके आप इसे note करो